देखते हैं बिना देर किए। भारतवर्ष में नाट्य कला जिस प्रकार एक व्यक्ति के जीवन में मनोरंजन का महत्वपूर्ण स्थान माना जाता है, उसी प्रकार प्रत्येक राष्ट्र के पास अपनी राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक परंपराओं के अनुसार मनोरंजन के साधन होते हैं। नाटक इसी प्रकार के अनेक साधनों में से एक साधन है। भारतवर्ष में काव्य के दो भेद माने गए हैं, श्रव्य काव्य और दृश्य काव्य। श्रव्य काव्य का आनंद सुनकर उठाया जाता है और दृश्य काव्य का आँखों द्वारा। आँखों देखी बातों का स्वभावतः हृदय पर अधिक अस्थायी प्रभाव पड़ता है, इसलिए दृश्य काव्य के अंतर्गत नाटक की गणना की जाती है। संस्कृत में दृश्य काव्य को ही रूप के रूपक के नाम से पुकारा गया है। रूपकों को साथ साथ उपरूपक भी माने गए हैं। रूपक के दस भेद हैं: नाटक, प्रकरण, भाण, प्रहसन, डीम, व्यायोग, समोकार, वीथी, अंक और ईहामृग। उपरूपक अट्ठारह प्रकार के माने गए हैं: नाटिका, नाट नाटिका, त्रोटक, गोष्ठी, सट्टक, नाट्य, रासक, प्रस्थान, उलाप्य, काव्य, प्रेरंग, रसक, संलापक, श्री गदित, शिल्पक, विलासिका, दुर्मल्लिका, प्रकरणिका, हल्लीस और भाड़िका। संस्कृत साहित्य संस्कृत साहित्य शास्त्र के प्रणेताओं ने इन विविध रूपकों और उपरूपकों के लक्षण निर्धारित किए हैं। वस्तु, संगणक, नायक और रस प्राचीन भारतीय नाट्य शास्त्र के अनुसार ये तीन तत्व नाटक के प्रधान अंग माने गए हैं। इन नियमों का पालन करते हुए तीसरी चौथी शताब्दी पूर्व ईसा से अनेक नाटककारों ने अपनी नाट्य कृतियाँ प्रस्तुत की। इसी परंपरा में भास, कालिदास, भवभूति, शूद्रक, हर्ष, विशाखदत्त, राजशेखर आदि अनेक विश्वविख्यात नाटककार हुए। इस प्रकार आज के लगभग दो सहस्र वर्ष पूर्व भारतवर्ष में नाट्य कला का जन्म और विकास हो चुका है। अन्य देशों से बहुत पहले यहाँ वह अपनी पूर्ण उन्नतावस्था को पहुँच गई थी। हिंदी नाट्य साहित्य का इतिहास और भारतेंदु की नाट्य रचनाएँ। ईसा की सातवीं शताब्दी में हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद भारतीय राजनीतिक जीवन छिन्न भिन्न और अराजकतापूर्ण हो गया था और शीघ्र ही बढ़ते हुए इस्लाम धर्म के साथ भारतवर्ष पर मुसलमानी आक्रमण होने लगे। देश की अराजकतापूर्ण परिस्थिति से आक्रमणकारियों ने भरपूर लाभ उठाया और अनेक घोर युद्धों और कठिनाइयों के बाद उन्होंने अपना राज्य स्थापित कर लिया। उस समय देश में अभिनय कला के दो प्रधान केंद्र थे, राज्यसभा और देव मंदिर। आक्रमणकारियों द्वारा दोनों स्थानों का विध्वंस होने से नाट्यकला के प्रचार को यथेष्ट आघात पहुँचा। वैसे भी इस्लाम धर्म नाट्यकला की अनुभूति नहीं देता है। प्रारंभिक आक्रमणकारियों में धार्मिक जोश भी बहुत था। बाद की मुगल बादशाही ने संगीत तथा अन्य ललित कलाओं का आश्रम अवश्य दिया, किंतु नाटक का वे फिर भी आदर न कर सके। इस प्रकार भारतीय इतिहास के मध्य युग में नाट्य कला का नाट्यकला उठ सी गई। आधुनिक खोजों के फलस्वरूप चौदहवीं शताब्दी से लेकर उन्नीसवीं शताब्दी के लगभग मध्य तक कुछ नाटक नाम से पुकारी जाने वाली रचनाओं का पता चलता है, जैसे विद्यापति कृत रुक्मणी हरण और पारिजात हरण, कृष्ण जीवन कृत करुणाभरण, हृदय राम कृत हनुमान नाटक, निमाज कृत शकुंतला नाटक, ब्रजवासी कृत प्रबोध चंद्रोदय नाटक आदि। परंतु नाटक की रीति के अनुसार उन्हें नाटक नाम से अभिहित अभिहित नहीं किया जा सकता। उनमें पात्र प्रवेश आदि बातें नहीं पाई जाती। वास्तव में नाट्यकला के दुर्दिन में उनका जन्म हुआ था। विदेशी जाति के संपर्क से उन्होंने कोई प्रोत्साहन न मिला। साधारणतः जनता में पौराणिक और कुछ ऐतिहासिक व्यक्तियों से संबंधित लीलाओं और रूपक के कुछ हीन और भ्रष्ट रूपों का प्रचार अवश्य बना रहा। उन्नीसवीं शताब्दी में हिंदी भाषा भाषियों का फिर एक विदेशी जाति के संपर्क स्थापित हुआ। यह जाति एंग्लो सैक्सन संस्कृति की संदेशवाहक अंग्रेज जाति थी। अपना राज्य स्थापित कर लेने के बाद अंग्रेजों ने नवीन या फिर आधुनिक शिक्षा का प्रचार किया और अनेक स्कूल कॉलेज की स्थापना की और अंत में यूनिवर्सिटी स्थापित की। भारतेंदु का जिस समय उदय हुआ उस समय इस प्रकार की शिक्षा संस्थाएँ स्थापित हो चुकी थी। इन संस्थाओं में अन्य अन्य इन संस्थाओं में अन्य अनेक विषयों के अतिरिक्त अंग्रेजी साहित्य का भी अध्ययन होता था। अंग्रेजी अंग्रेजों के पास अपना समुन्नत नाट्य साहित्य था। साथ ही अंग्रेजों ने अपने मनोरंजन के लिए कलकत्ता, बम्बई, मद्रास, पटना आदि बड़े बड़े नगरों में अभिनयशालाएँ भी स्थापित की थी। इसलिए एक ओर तो भारतवासियों को अंग्रेजी साहित्य के अध्ययन और अंग्रेजों के संपर्क से प्रोत्साहन प्राप्त हुआ, दूसरी ओर स्वयं भारतवासियों के लिए नाट्य रचना नहीं की नई नहीं थी। उसकी परंपरा बीच में भले ही टूट गई हो। इसके साथ उन्नीसवीं शताब्दी उत्तरार्ध में नवोत्थान कालीन भावना का भी काम कर रही थी। इन सब कारणों के फलस्वरूप अनुकूल वातावरण पाकर हिंदी नाट्य साहित्य का जन्म हुआ। जहाँ तक हिंदी नाट्य साहित्य के क्रमबद्ध इतिहास से संबंध है, उसका सूत्रपात उन्नीसवीं शताब्दी उत्तरार्ध से ही माना जाता है और यह समय भारतेंदु के उदय का समय था। आधुनिक हिंदी साहित्य के अन्य अनेक रूपों का जन्म देने के साथ साथ उन्होंने हिंदी नाट्य साहित्य को भी जन्म दिया। भारतेंदु से पूर्व रीवा के महाराज विश्वनाथ सिंह अपना आनंद रघुनंदन नाटक लिख चुके थे। इस आनंद इस नाटक में रामकथा का वर्णन है। नाटक पद्यात्मक अधिक और ब्रजभाषा गद्य में है। नाटक छंद छंद गद्य पात्र प्रवेश आदि तथा अन्य नाटक लक्षणों से समन्वित आगामी नाट्य युग का अग्रदूत है। विद्रूप नाटक रीति के अनुसार भारतेंदु के पिता गोपाल चंद्र उपनाम गिरधर दास अठारह सौ तैंतीस से अठारह सौ साठ में ने नहुस नामक नाटक की रचना अठारह सौ उनसठ में की, यद्यपि उसकी पूरी प्राप्ति अब अप्राप्त है। तत्पश्चात अठारह सौ इकसठ में राजा लक्ष्मण सिंह ने कालिदास कृत शकुंतला का हिंदी में अनुवाद किया। स्वयं भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अठारह सौ अड़सठ में चौर कवि कृत संस्कृत रचना विद्या सुंदर का बंगला के माध्यम द्वारा अनुवाद किया। अठारह सौ बहत्तर में कृष्ण मित्र के, कृष्ण मिश्र के प्रबोध चंद्रोदय के तृतीय अंक का पाखंड विडंबन के नाम से अठारह सौ तिहत्तर में कांचन कवि कृत धनंजय विजय व्यायोग व्यायोग का अठारह सौ पचहत्तर में राजशेखर कृत कपूर मंजरी सट्टक का सट्टक का अठारह सौ अठहत्तर में संस्कृत के नाटककार विशाख दत्त कृत मुद्रा राक्षस और अंत में अठारह सौ अस्सी के लगभग शेक्सपियर कृत मर्चेंट ऑफ़ वेनिस का दुर्लभ बंधु अर्थात वंशपुर का महाजन अपूर्ण नाम से अनुवाद भारतेंदु द्वारा प्रस्तुत हुआ। यह भूमिका है। मौलिक रचनाओं में उन्होंने वैदिक हिंसा हिंसा न भवती अठारह सौ तिहत्तर, प्रसन्न सत्य हरिश्चंद्र अठारह सौ पचहत्तर, नाटक श्री चंद्रावली अठारह सौ छिहत्तर, नाटिका विशस्य विषम विशस्य विषमौषधम अठारह सौ छिहत्तर, भाण भारत जननी अठारह सौ सत्तर, नाट्यगीत भारत दुर्दशा अठारह सौ अस्सी, बालकृष्ण ब्रज रत्नदास के अनुसार अठारह सौ छिहत्तर, नाट्य रासक नील देवी अठारह सौ इक्यासी, गीति रूपक अंधेर नगरी अंधेर नगरी अठारह सौ इक्यासी, प्रहसन प्रेम जोगिनी अठारह सौ पचहत्तर अपूर्ण रहा नाटिका और सती प्रताप अठारह सौ तिहत्तर अपूर्ण गीत काव्य की रचना की। अपने संस्कृत में और अंग्रेज़ी नाट्यशास्त्र के अध्ययन के आधार पर उन्होंने हिंदी के नाट्यशास्त्र नाटक अठारह सौ तिहत्तर का निर्माण किया। इस संबंध में उन्होंने नाट्यशास्त्र का देशकाल और व्यवस्था के अनुसार परिवर्तित दशा के प्रकाश में अध्ययन कर प्राचीन और नवीन का समन्वय उपस्थित किया है। इस प्रकार भारतेंदु ने सामाजिक एवं राजनीतिक, पौराणिक एवं प्रेम तत्व पर आधारित नाटक लिखे। ये तीन भाग तीन उद्गमों के समान है, जिनसे तीन विभिन्न नाटकीय धाराएँ प्रभावित प्रवाहित हुई, सामाजिक और राजनैतिक, पौराणिक और प्रेम संबंधी। आगे चलकर श्रीनिवास दास ने रणधीर और प्रेम मोहिनी अठारह सौ अठहत्तर, तप्ता सवर्ण अठारह सौ तिरासी और संयोगिता स्वयंवर अठारह सौ पचासी की। राधा कृष्ण दास ने दुखिनी बाला अठारह सौ अस्सी, पद्मावती अठारह सौ बयासी, धर्मलाभ अठारह सौ पचासी और महाराणा प्रताप अठारह सौ सत्तानवे नहीं की। किशोरीलाल गोस्वामी ने मयंक मंजरी अठारह सौ सत्तानवे है महाराणा प्रताप। किशोरीलाल गोस्वामी ने मयंक मंजरी महानाटक अठारह सौ इक्यानवे की। राव किशोर देव देव शरण सिंह ने माधुरी रूपक की तथा अन्य अनेक नाटककारों ने अनेकानेक मौलिक एवं अनुदित नाटकों की रचना कर भारतेंदु के कार्य को आगे बढ़ाया और हिंदी साहित्य के इस अंग को पुष्ट किया। सामाजिक एवं धार्मिक सुधारवादी आंदोलनों और राजनीतिक चेतना के फलस्वरूप उत्पन्न आंदोलनों ने तत्कालीन नाट्य साहित्य के लिए उपकरण प्रस्तुत किए। लेखकों ने भारत के प्राचीन गौरव, तत्कालीन राजनीतिक, आर्थिक, धार्मिक, सामाजिक एवं नैतिक अधोगति, भारतीय नवोत्थान की भावना आदि की अपनी विविध रचनाओं का विषय बनाया। हिंदी के तत्कालीन नाट्य साहित्य में देश के सम्यक उन्नति के लिए बलवती आकांक्षा प्रकट हुई है। रचना पद्धति की दृष्टि से भी भारतेंदु के नेतृत्व में हिंदी के नाटककारों ने न तो प्राचीन नाट्यशास्त्र और न नवीन पाश्चात्य नाट्यशास्त्र का अंधानुकरण किया। तत्कालीन सुदृढ़ समाज की रुचि के अनुकूल उन्हें जो जो बातें अच्छी लगी वे वे बातें उन्होंने दोनों नाट्य पद्धतियों से ग्रहण की। नाटककारों ने प्राचीन पद्धति के अनुसार नाटकों की रचना अवश्य की, किंतु नवीन और प्राचीन के अनुसार मिश्र पद्धति के आधार पर अथवा केवल नवीन पद्धति के आधार पर भी नाटकों की रचना बराबर हुई। यह कहना अनुपयुक्त न होगा कि हिंदी के नाट्य पद्धति निरंतर नवीनोन्मुख ही होती गई। बीसवीं शताब्दी में हिंदी नाट्य साहित्य पूर्णतः पाश्चात्य नाट्य पद्धति के प्रभाव के अंतर्गत आ गया है। इसके अतिरिक्त यह बात भी स्मरण रखनी चाहिए कि अत्यधिक प्रचारात्मकता आ जाने और पारसी थिएटरों से प्रभावित होने, जनता का अशिक्षित होने, हिंदी रंगमंच का अभाव होने आदि अनेक कारणों से हिंदी नाटकों का उतना शीघ्रता के साथ पतन हुआ जितनी तीव्र गति से उसका उत्थान हुआ था। साथ ही भारतेंदु काल में नाटकों के केवल बाह्य रूप पर ही विदेशी प्रभाव पड़ा, उस समय उसके आंतरिक रूप में कोई परिवर्तन न हो सका। लेखकों का दृष्टिकोण अधिकांश में आदर्शपूर्ण बना रहा। पात्र कभी गिरते उठते नहीं दिखाई दिए। आदि से अंत तक उनका एक ही रूप बना रहता है। बुरा पात्र आदि से अंत तक बुरा बना रहता है और अच्छा पात्र आदि से अंत तक अच्छा बना रहता है। रसात्मक रसात्मकता और काव्यत्व का प्राधान्य भी उनमें मिलता है। नाटकीय कथा वस्तु भी एक निश्चित मार्ग पर चलती हुई मिलती है, उसमें आरोह अवरोह का अभाव मिलता है। किंतु इतना सब कुछ प्राचीन होते हुए भी भारतेंदु तथा उसके समकालीन नाटककारों ने हिंदी नाट्य साहित्य को नवीन दिशा की ओर मोड़ा। मौलिक नाट्य साहित्य की रचना के अतिरिक्त भारतेंदु युग में अनुदित नाटकों का निर्माण भी हुआ। संस्कृत नाटकों के अनुवाद कार्य का श्री गणेश राजा लक्ष्मण सिंह के शकुंतला नाटक से होता है। आने आगे भी यह परंपरा बराबर बनी रही। संस्कृत नाटकों के अतिरिक्त अंग्रेजी नाटकों के भी अनुवाद हुए। सर विलियम जोन्स द्वारा शकुंतला का अंग्रेजी में अनुवाद ही हो चुका था और अंग्रेजों अंग्रेजों ने अपने मनोरंजन के लिए भारत के बड़े बड़े नगरों में प्रेक्षागृह स्थापित किए थे। पाश्चात्य शिक्षा के प्रचार से भारतवासियों को भी अंग्रेजी नाट्य साहित्य के अध्ययन का सुअवसर प्राप्त हुआ। इस साहित्यिक आदान प्रदान से हिंदी में अंग्रेजी के नाटकों के अनुवाद हुए। अंग्रेजी नाटककारों में शेक्सपियर के नाटकों का बहुत अधिक प्रचार हुआ। स्वयं भारतेंदु ने उनके मर्चेंट ऑफ वेनिस का दुर्लभ बंधु नाम से अनुवाद प्रारंभ किया। अठारह सौ उन्यासी में तोताराम वर्मा ने जोसेफ एडिसन के कैटो का कैटो कृतांत के नाम से हिंदी में अनुवाद किया। तत्पश्चात पुरोहित गोपीनाथ, लाली लाला सीताराम आदि ने इस कार्य को और भी आगे बढ़ाया और बीसवीं शताब्दी में भी यह परंपरा जारी रही। बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में भारतेंदु द्वारा स्थापित नाट्य परंपरा टूट चुकी थी और उनके स्थान पर पारसी थिएटरों के लिए लिखे गए नाटकों का प्रचार हो गया। बेताब, हस्र, कश्मीरी, सैदा जौहर, राधेश्याम, कथावाचक आदि ऐसे ही नाटककार थे। इन नाटककारों की रचनाओं में चमत्कारपूर्ण, रोमांचकारी एवं आश्चर्य और कौतूहलपूर्ण दृश्यों का बाहुल्य।
रहता था और अद्भुत तथा भयानक रसों की प्रधानता रहती थी। उनमें प्राय दो कथानक रहते थे, एक गंभीर और दूसरा हास्यपूर्ण। यह शेक्सपियर की भद्दी नकल थी। इस प्रकार उस समय नाट्य कला अराजकतापूर्ण और अव्यवस्थित थी। लेखकों को नाट्य कला के वास्तविक आदर्श का ज्ञान नहीं था। नाटक लिखे तो अनेक गए, किंतु श्रेष्ठ रचनाओं का अभाव था। साहित्यिक अभिरुचि रखने वाले व्यक्तियों ने इसे परिस्थिति के प्रति असंतोष प्रकट किया। उन्होंने बंगाल के द्विजेंद्र लाल राय, गिरीश घोष आदि के नाटकों के अनुवाद प्रस्तुत किए, जिनमें साहित्यिकता के साथ साथ रंगमंचीयता आवश्यकताओं की पूर्ति भी पाई जाती थी। प्रथम महायुद्ध में के लगभग तक प्रथम महायुद्ध के लगभग तक सुंदर एवं मौलिक नाटकों का एक प्रकार से अभाव मिलता है। कुछ अपवाद अवश्य थे और जिस समय अशिक्षित ग्रामीण जनता रासलीलाओं और रामलीलाओं से अपना मन बहला रही थी, पढ़े लिखे धार्मिक लोग पौराणिक नाटकों से संतोष प्राप्त कर रहे थे। अंग्रेजी शिक्षित लोग ऐतिहासिक और सुधार संबंधी नाटकों से अपनी राष्ट्रीय भावना पुष्ट कर रहे थे। उस समय जयशंकर प्रसाद कथानक के संगठन, समाज शैली, रसात्मकता, भाषा शैली, चरित्र चित्रण आदि की दृष्टि से एक उच्च कोटि की नाट्य कला लेकर सामने आया और हिंदी नाट्य साहित्य का सुंदर विकास उपस्थित किया। प्रसाद जी ने प्राचीन इतिहास को अपने नाटकों का माध्यम बनाया, किंतु अनेक नाटककारों ने सामयिक सामग्री के आधार पर यथार्थवादी और समस्या नाटकों का भी रचना की। प्रसाद जी के बाद हिंदी में अनेक उच्च कोटि के नाटक लिखे गए। वर्तमान नाट्य साहित्य पर पाश्चात्य का प्रभाव स्पष्ट रूप से लक्षित है। भारतेंदु की संक्षिप्त जीवनी। भारतेंदु जी का जन्म अठारह सौ पचास ईस्वी में हुआ। वे वे प्रसिद्ध सेठ अमी चंद के वंशज थे। उनके पिता बाबू गोपाल चंद उपनाम गिरधर दास हिंदी के अच्छे कवि और अपने समय के प्रगतिशील व्यक्तियों में से थे। जब वे पाँच वर्ष के थे तब उनकी माता पार्वती देवी और जब वे दस वर्ष के थे तो उनके पिता का देहांत हो गया। पिता की असामयिक मृत्यु हो जाने के कारण उनकी शिक्षा का समुचित प्रबंध न हो सका। यद्यपि तीन चार वर्ष तक बनारस के क्वींस कॉलेज में बराबर पढ़ने जाते थे, किंतु उन्होंने जो कुछ ज्ञान प्राप्त किया वह स्व अध्ययन के द्वारा। वे भारतवर्ष की लगभग सभी प्रधान भाषाएँ जानते थे। पाँच छः वर्ष की अवस्था में ही उन्होंने अपनी काव्य प्रतिभा का परिचय देना प्रारंभ कर दिया था। पंद्रह वर्ष की अवस्था में उनका विवाह मन्ना देवी से हुआ। विवाह के बाद उन्होंने अनेक स्थानों की यात्रा की। अवसर मिलने पर सदैव अंधविश्वास और अप्रामाणिकता का विरोध किया। उन्होंने स्वदेशी निज भाषा उन्नति, राष्ट्रीयता, भारत की उन्नति, स्त्री शिक्षा आदि बातों पर सदैव जोर दिया। छः जनवरी अठारह सौ पचासी को चौंतीस वर्ष चार महीने की अवस्था में उनका देहांत हो गया। उनके दो पुत्र और एक पुत्री हुई, किंतु पुत्रों का बाल्यावस्था में ही देहांत हो गया। उनके पितृ विद्यावती एक विदुषी महिला थी। उनकी लोकप्रियता का प्रमाण इसी से मिलता है कि सारे देश ने उन्हें भारतेंदु की उपाधि प्रदान की। विदुषी विद्यावती।
भारतेंदु की प्रतिभा चौमुखी थी। उन्होंने विविध प्रकार से हिंदी साहित्य की समृद्ध बनाया। उनका व्यक्तित्व तत्कालीन शिक्षित धनिक वर्ग की विशेषताएँ के लिए हुआ था। उन्होंने जीवन भर देश, भाषा और साहित्य की सेवा की। सार्वजनिक जीवन ग्रहण करते हुए उन्होंने कवि वचन सुधा अठारह सौ अड़सठ, हरिश्चंद्र मैगजीन अठारह सौ तिहत्तर आदि पत्रों का संपादन किया। भारतीय इतिहास के संधि काल में आविर्भाव होने से उन्होंने नवीन और प्राचीन, पाश्चात्य और भारतीय बातों का सुंदर समन्वय उपस्थित कर भावी उन्नति के सभी मार्ग का सृजन किया। अंग्रेजी राज्य की स्थापना के फलस्वरूप जो राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक और साहित्यिक परिवर्तन हो रहे थे, उनके प्रति वे जागरूक थे। उनका जीवन काल भारतीय नवोत्थान का प्रथम चरण था। वह नवोत्थान एक ओर तो अतीत से प्रेरणा ग्रहण कर रहा था, दूसरी ओर उसकी दृष्टि भविष्य पर लगी हुई थी। प्रेम घन, बालकृष्ण भट्ट, तोता राम वर्मा, प्रताप नारायण मिश्र, श्रीनिवास दास आदि ने भारतेंदु के नेतृत्व में तत्कालीन जीवन के हीन और उज्ज्वल दोनों पक्षों पर दृष्टिपात कर देश सेवा के मंगलमय, देश के लिए मंगलमय भविष्य की अवतारणा की। भारत दुर्दशा भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटक नामक निबंध में नाटक के काव्य मिश्र, शुद्ध कौतुक और भ्रष्ट ये तीन भेद किए हैं। शुद्ध कौतुक के अंतर्गत कठपुतली, बाजीगरी आदि के खेल, भ्रष्ट के अंतर्गत इंद्र सभा, रास यात्रा, लीला, पारसी कंपनियों के नाटक आदि माने हैं। काव्य मिश्र के लिए उन्होंने प्राचीन और नवीन दो भेद माने हैं। फिर फिर भी फिर प्राचीन के अंतर्गत भारतीय नाट्य शास्त्र के अनुसार नाट्य के रूपक और उपरूपक की गणना की गई है। नवीन भेद के संबंध में उनका कथन इस प्रकार है। किस प्रकार? वियोग अंत, जिसकी कथा अंत में नायिका या फिर नायक के मरण व किसी आपद घटना पर समाप्त हो। उदाहरण रणधीर, प्रेम मोहिनी। मिश्र अर्थात जिसके अंत में कुछ लोगों का तो प्राण वियोग हो और कुछ सुख पावे। इस नवीन नाटकों की रचना के मुख्य उद्देश्य होते हैं, यथा श्रृंगार, हास्य, कौतुक, समाज संस्कार, देश वत्सलता। श्रृंगार और हास्य के उदाहरण देने की आवश्यकता नहीं, जगत में प्रसिद्ध है। कौतुक विशिष्ट वह है जिसमें लोगों के चित्त विनोदार किसी यंत्र विशेष द्वारा या किसी प्रकार अद्भुत घटना दिखाई जाए। समाज संस्कारक नाटकों में देश की कुरीतियों का दिखलाना मुख्यतः मुख्य कर्तव्य कर्म है, यथा शिक्षा की उन्नति, विवाह संबंधी कुरीति निवारण अथवा धर्म संबंधी अन्याय विषयों में संशोधन इत्यादि। किसी प्राचीन कथाभाग का इस बुद्धि से संगठन की देश की उससे कुछ उन्नति हो, इस प्रकार के अंतर्गत है। इसके उदाहरण सावित्री चरित, दुख दुखिनी बाला, बाल्य विवाह विदूषक, जैसा काम जैसा ही परिणाम वैसा ही परिणाम, जय नारसिंह की चक्षुदान इत्यादि। देशवत्सल नाटकों का उद्देश्य पढ़ने वालों या फिर देखने वालों के हृदय में स्वदेशानुराग उत्पन्न करना है और ये प्रायः करुण और वीर रस के होते हैं। उदाहरण भारत जननी नील देवी, भारत दुर्दशा इत्यादि। इन पांच उद्देश्यों को छोड़कर वीर, सख्य इत्यादि अन्य रसों में भी नाटक बनते हैं।
इस लंबे उदाहरण से भारतेंदु के नाटक दृष्टिकोण पर यथेष्ट प्रकाश पड़ता है। उससे प्रकट हो जाता है कि इस क्षेत्र में भी उन्होंने समन्वयात्मक बुद्धि का प्रयोग किया। परिवर्तित समय और रुचि के अनुसार उन्होंने नवीन नाट्य पद्धति का अवलंब भी ग्रहण किया। भारत दुर्दशा में इस नवीन नाट्य पद्धति का योग है, किंतु इस संबंध में यह बात ध्यान देने योग्य है कि नवीन नाट्य पद्धति का योग होने पर भी भारतेंदु ने उसे नाट्य रासक के नाम से पुकारा है। प्राचीन नाट्य शास्त्र के अनुसार नाट्य रासक अठारह प्रकार के उपरूपकों में से एक है। स्वयं भारतेंदु ने उसकी परिभाषा इस प्रकार दी है। इसमें एक अंक नायक, उदात्त नायिका, वासक, सज्जा, पीठ, मर्द, उपनायक और अनेक प्रकार के गान नृत्य हैं। नाट्य रासक की अनेक परिभाषाओं का अध्ययन करने और उनकी तुलना भारतेंदु द्वारा दी गई परिभाषा से करने के फलस्वरूप दो निष्कर्ष हमारे सामने आते हैं। भारतेंदु द्वारा दी गई परिभाषा और अन्य परिभाषाओं में कुछ बातें समान रूप से मिलती हैं। वे समान बातें निम्नलिखित हैं। एक अंक नायक उदात्त यानी कि धीरोदात्त, नायिका वासक सज्जा, उपनायक पीठ मर्द, अनेक प्रकार के ताल और लय संयुक्त नृत्य और गान अथवा ला अथवा लास्य के अग। वे बातें जिनका उल्लेख भारतेंदु ने भारतेंदु ने अपनी परिभाषा में नहीं किया, हास्य किंवा श्रृंगार रस प्रधान मुख और निर्वहन संधियाँ अथवा प्रतिमुख संधि को छोड़कर शेष चारों संधियाँ। अस्तु इन दो निष्कर्षों के प्रकाश में ही भारत दुर्दशा का अध्ययन करना उचित होगा। रचना पद्धति की दृष्टि से भारत दुर्दशा मिश्र रचना है, अर्थात उसमें नवीन और प्राचीन का मिश्रण है। कथा भाग की दृष्टि से उसमें पूर्ण नवीनता है, क्योंकि उसका उद्देश्य देश वत्सलतापूर्ण और समाज संस्कारक है। हास्य अथवा श्रृंगार रस की प्रधानता के स्थान पर उसमें वीर और करुण रस की प्रधानता है। भारत दुर्दशा में छह अंक है। यह बात भी प्राचीन शास्त्रीय नियम के विरुद्ध है। स्वयं भारतेंदु ने अपनी दी हुई परिभाषा में एक ही अंक माना है। नाटकीय रचना में आधुनिक दृश्य योजना कथानक वैचित्र की दृष्टि से रखी जाती है और उसके द्वारा कथा कथांश के विविध सूत्र एक अंक के अंतर्गत संगठित किए जाते हैं। भारत दुर्दशा में यह तथ्य दृष्टिगोचर नहीं होता। उसके अंक कथानक के सीधे साधे स्थूल विभाजन है। प्रत्येक अंक की कथा स्वतः पूर्ण नहीं है। आगे क्या होने वाला है, इस बात की उत्सुकता बनी रहती है। साथ ही उसके द्वारा रसोद्रेक के अस्थायी भाव की सृष्टि, प्रभाव की सृष्टि होती है। ग्रंथ में मंगलाचरण के बाद न तो प्रारंभिक भूमिकाएँ और न अंत में भरतवाक्य है। योगी का लावनी पान कोरस के ढंग पर है। नाटक का अंत भी दुखपूर्ण है, अर्थात भारतीय सुखांत पद्धति के अनुकूल नहीं है। कटार का आघात ही प्राचीन नियमानुसार वर्जित दृश्य है। प्राचीनता की दृष्टि से भारत दुर्दशा का नायक भारत धीरोदात्त नायक है और उपनायक भारत भाग्य पीठमर्द, क्योंकि वह भारत का मुख्य सहायक और अंतरंग मित्र है। उसमें सभी उत्तम गुण विद्यमान है। इसके अतिरिक्त यह रचना विविध प्रकार के गान, नृत्य आदि से समन्वित है। द्वितीय अंक में जहाँ नेपथ्य में गंभीर और कठोर स्वर से सुनाई पड़ता है, अब तुम अब अब भी तुझको अपने नाथ का भरोसा है, खड़ा तो रह। अभी मैंने तेरी आशा के जड़ न खोद डाली तो मेरा नाम नहीं। मुख संधि बीज नामक अर्थ प्रकृति और आरंभ नामक कार्य अवस्था है। और अंत में जब भारत भाग्य छाती में कटार का आघात कर लेता है तो निर्वाण संधि कार्य नामक अर्थ प्रकृति और फलागम नामक कार्य अवस्था है। इन दो प्रधान बातों के अतिरिक्त वैसे तीसरे चौथे अंकों में बिंदु अर्थ प्रकृति प्रयत्न कार्यावस्था और प्रतिमुख संधि, पाँचवें अंक में पताका अर्थ प्रकृति भारतवासियों की दुर्बलताएँ और डिसलॉयल्टी द्वारा सबका पकड़ा जाना प्रधान फल का सिद्ध करने वाला है। प्राप्तत्याशा कार्यावस्था और गर्भ संधि भी मानी जा सकती है। प्रतिमुख संधि इसलिए क्योंकि तीसरे चौथे अंकों में मुख संधि में दिए प्रधान फल का निदर्शन ही होता है। विमर्श संधि इस रचना में नहीं, यद्यपि ऊपर दिए गए लक्षण के अनुसार प्रतिमुख संधि को छोड़कर नाट्य रसक में शेष चारों संधियाँ हो सकती है। इस प्रकार भारत दुर्दशा में नवीन और प्राचीन दोनों प्रकार के लक्षण घटित होते हैं। इनमें भी प्रमुखता नवीन लक्षणों की है। भारत भारत दुर्दशा के कथानक छह अंकों में इस प्रकार विभाजित है। पहला अंक योगी का लावनी गान द्वारा भारत के प्राचीन गौरव, पारस्परिक फूट और कला के फलस्वरूप यवनों के भारत आगमन और भारत के अंग्रेज़ी राज्य की स्थापना और अधिक शोषण का तथा दुरावस्था का वर्णन। दूसरा अंक में है दीनहीन भारत अपनी दुख गाथा सुनाते सुनाते मूर्छित हो जाता है, आशा निर्लज्जता के साथ भारत को उठाकर ले जाती है। तीसरा अंक में भारत दुर्दैव सत्यानाश, फूट, संतोष, डाह, लोभ, भय, उपेक्षा, स्वार्थपरता, दुर्भिद्य, अतिवृष्टि, अनावृष्टि आदि की सहायता से भारत के धन बल और विद्या तीनों को नष्ट करता है। चौथा अंग है भारत दुर्दैव, रोग, आलस्य, मदिरा, अंधकार आदि भारत के नाश की तैयारियाँ करता है। पाँचवें अंक में सात सभ्यों की एक छोटी सी समिति भारत दुर्दैव से भारत की रक्षा का उपाय सोचती है। यहीं पर डिसलॉयल्टी का प्रवेश होता है और वह इसलिए पॉलिसी नामक एक्ट के हाकिम इच्छा नामक दफा से सबको पकड़ ले जाती है। छठवां अंक में भारत भाग्य अचेत पड़े भारत को जगाने की चेष्टा करता है, उसके पूर्व गौरव का वर्णन कर उसे चेतन करना चाहता है, अंग्रेज़ी राज्य में उन्नति करने की बात चाहता है, किंतु भारत के उठते उठने की आशा न देखकर अपनी छाती में कटार का आघात कर देता है। जैसा कि ऊपर कहा जा चुका है कि भारत की दीनहीन में पतित दशा उसके प्राचीन गौरव का चित्रण करना भारतेंदु का मुख्य उद्देश्य था। अंत में उन्होंने अपनी ओर निराशा का परिचय दिया है, घोर निराशा का, किंतु भारतेंदुकालीन भारतीय जीवन की परिस्थितियों का अध्ययन करने से यह स्पष्ट ज्ञात हो जाएगा कि उस समय भारत की कोई रेखा प्रकट भी तो नहीं हुई थी। वास्तव में भारतेंदु ने अपनी इस रचना में यथार्थवादी दृष्टिकोण ग्रहण किया है। भारत दुर्दशा की कथा राष्ट्रीय एवं सामाजिक और उत्पाद्य है। भारत की करुणाजनक परिस्थिति उसका प्रधान आधार है। कथा से शाखा पर शाखाएँ नहीं निकलती, उसमें दुर्वता का अभाव है। वो समान गति से आगे बढ़ती चली जाती है और उसमें चरम सीमा पर समाप्त हो जाती है। अंकों का विस्तार भारतेंदु ने स्वच्छंदतापूर्वक किया है। उनमें घटनाओं की प्रधानता न होकर एक भावना की प्रधानता है। ग्रंथ के प्रारंभिक अंश में ही रचना की कथा का आभास प्राप्त हो जाता है। भारतेंदु ने समकालीन भारतीय सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक जीवन को आधार मानकर उसका संगठन किया है और वह भारतीय नवोत्थानकालीन भावना से पूर्णतः ओतप्रोत है। उसकी अधोगति में यदि विदेशी आक्रमणकारियों और शासकों का हाथ था तो स्वयं भारतवासियों का भी कोई कम हाथ नहीं था। ऐसी परिस्थिति में उन्होंने अंग्रेजी राज्य की अच्छाइयों को ध्यान में रखते हुए और उसकी चुनौतियों की निंदा करते हुए जनहित पर जोर दिया है। उसकी अधोगति से भारतेंदु ने समकालीन भारतीय सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक जीवन को आधार मानकर उसकी संगठन किया और वह भारतीय नवोत्थानकालीन भावना से पूर्णतः ओतप्रोत है। उनकी अधोगति में यदि विदेशी आक्रमणकारियों शासकों का हाथ था तो स्वयं भारतवासियों का भी था। कथा में लेखक ने अपने भावों का मानवीकरण उपस्थित किया है। वास्तव में नाटककार ने जो प्रसंग उठाया है उसका सफलतापूर्वक प्रभाव उत्पादक ढंग से निर्वाह किया है, उसमें शिथिलता कहीं नहीं है। भारत दुर्दशा के पात्र नाटककार की भावधारा के प्रतीक है। भारतेंदु के समय में एक ओर तो भारतीय पतन के चिन्ह चारों ओर विद्यमान थे, दूसरी ओर भारतीय नवोत्थान की भावना से प्रेरित नवशिक्षित भारतवासी जीवन के भावी प्रशस्त मार्ग का निर्माण करने में संकलन थे संलग्न थे। भारत में अंग्रेजी साम्राज्यवादी और औपनिवेशिक शासन नीति के फलस्वरूप पश्चिम की जीवित जाति के साथ संपर्क स्थापित होने का जो परिणाम दृष्टिगोचर होना चाहिए था वह नवशिक्षितों के प्रयास करने पर भी दृष्टिगोचर नहीं हो रहा था। भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति में पालित पोषित अल्पसंख्यक नवशिक्षितों को छोड़कर अधिकतर नवशिक्षित पश्चिम की चकाचौंध उत्पन्न करने वाली सभ्यता के आघात से मार्ग भ्रष्ट हो गए हैं। इसके अतिरिक्त जो भी बड़ा बहुत बड़ा भाग शेष था वह अंधकार लिप्त था। यह सब कुछ देखकर भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति में पालित पोषित अल्पसंख्यक भारतवासियों को अत्यंत दुख और निराशा का सामना करना पड़ता था। भारत दुर्दैव का उन्होंने सजीव और सफल चित्रण पाठकों के सामने प्रस्तुत किया है। भारत भाग्य और भारत का अंतिम चित्रण बहुत कुछ वस्तु स्थिति पर ही आधारित है, किंतु यदि हम भारत भारत भाग्य और सात सभ्यों के सभी कथनों का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें तो प्रकाश की क्षीण रेखा अवश्य दिखाई दे जाती है। ये सात सभ्य उन शक्तियों के प्रतिनिधि हैं जो उस समय भारत की दशा सुधारने में दत्तचित्त थे। ऐतिहासिक कारणों से बंगाली शिक्षा और सार्वजनिक क्षेत्र से क्षेत्र में अग्रण्य थे। संपादक भी तत्कालीन सार्वजनिक जीवन के प्रधान अंग थे। कवियों तथा अन्य साहित्यिकों से ऐसे साहित्य सृजन की आशा थी जो देश के उत्थान में सहायक हो सकता था। इन सभी का भारतेंदु ने अत्यंत सजीव वर्णन किया। बंगालियों, संपादकों और रीतिकालीन परंपरा के मोह में ग्रस्त कवियों की प्रमुख प्रमुख विशेषताओं का उद्घाटन करने में उन्होंने अपनी अभिव्यंजना शक्ति का परिचय दिया है। तीनों वर्गों को भारतेंदु भली भांति जानते थे।
संपादक और कवि तो वे थे ही, साथ ही अपने व्यक्तिगत जीवन के अनुभव से देसी लोगों की प्रवृत्तियों से भी देसी लोगों के अनभिज्ञ नहीं थे। चुगली खाना, सरकारी अफसरों के सशंकित रहना, दूसरे को दूसरों पर दृष्टि रखना, यह उनका कार्य था। अस्तु इस रचना में भारतेंदु ने प्रतीकों का भी सजीव और विस्मृत न होने वाला रूप उपस्थित किया है। भारत दुर्दशा में पात्रों के संवादों में भारतेंदु को सफलता प्राप्त हुई है। स्वगत कथनों के द्वारा उनके पात्र परिस्थितियों पर प्रकाश डालते हैं। भारत भाग्य का स्वागत कथन इसका एक उदाहरण है। वह अपने देश की व्याख्या का उसका विश्लेषण भी करता है। भारत दुर्दशा के कथोपकथन पात्रों के चरित्र, उनकी मनोदशा तथा आंतरिक भावों पर प्रकाश डालने वाले हैं। उनमें नाटकीय कथावस्तु को गति प्राप्त होती है और अनेक ऐसे बातों का पता चलता है जिससे जिन्हें नाटककार स्वयं अपनी ओर से न कह सकता था। भारत भाग्य, भारत दुर्दय, बंगाली एडिटर, कवि, देसी आदि पात्र अपने स्वभाव और धार्मिक, सामाजिक एवं राजनीतिक स्थिति के अनुकूल भाव प्रकट करते हुए कथोपकथन में संलग्न होते हैं। वे अपनी विभिन्न स्थितियों के अनुसार भाव प्रकट करते हैं। ऐसा देखने में नहीं आता कि एक दुष्ट पात्र सज्जन की भांति बात करें। भाषा भी सब पात्रों की स्वाभाविक है। सामान्यतः उन्होंने लंबे लंबे कथोपकथन नहीं कहे, किंतु जहाँ भाव की तीव्रता या रस की निष्पत्ति पाई जाती है वहाँ वे स्वगतों के रूप में आवश्यकता से अधिक लंबे होकर नाटकीय कार्य व्यापार की प्रगति में बाधक सिद्ध होते हैं। भारत भाग्य का स्वगत कथन इसका एक उदाहरण है, किंतु उसमें रसात्मकता का अभाव नहीं है। भारत दुर्दशा में भारत भाग्य के स्वगत कथन आदि में करुण और वीर रसों का निष्पत्ति पाई जाती है। भारतेंदु के पात्र बेकार की बात नहीं करते, साथ ही वे सीधे साधे ढंग से बात करते हैं, न कि प्रपंच या हेर फेर के साथ। पात्रों के मानसिक भावों का प्रकटीकरण भी अवसर के अनुकूल हुआ है। उनके कथोपकथनों में व्यावहारिकता, स्वच्छंदता और सजीवता है। वे बोझिल नहीं है। वास्तव में अभिनय की दृष्टि से कुछ अपवाद स्वरूप स्थलों को छोड़कर इस ग्रंथ में भारतेंदु के कथोपकथन सहायक सिद्ध होंगे। भारत दुर्दशा में भारत दुर्दैव के प्रयास में उत्साह होने के कारण वीर रस और भारत भाग्य की अवस्था में करुण रस माना जाएगा। हास्य के लिए भी उसमें कहीं कहीं उपयुक्त स्थल आ गए हैं। भारतेंदु की इस रचना में तत्कालीन सामाजिक, धार्मिक, साहित्यिक, राजनीतिक और आर्थिक जीवन के जीते जगा जागते चित्र मिलते हैं। उसमें हमें भारत के उत्थान और पतन की कहानियाँ मिलती हैं। रंगमंच की दृष्टि से भी भारत दुर्दशा में कुछ परिवर्तनों के बाद, जैसे लंबे लंबे पद्यात्मक अंश या स्वागत कथनों को छोटा कर देने से कोई कठिनाई दृष्टिगोचर नहीं होती। उनके प्रतीकात्मक पात्र रंगमंच पर भली भांति दिखाए जा सकते हैं। वास्तव में सभी दृष्टियों से भारतेंदु की यह रचना एक सफल रचना है और हिंदी साहित्य में उसका गौरवपूर्ण स्थान है। भारत दुर्दशा से भारतेंदु के विचारों पर भी अच्छा प्रकाश प्रभाव प्रकाश पड़ता है। जब उनका ध्यान देश की अधोगति की ओर जाता था तो विदेशी आक्रमणकारियों के घातक प्रभाव के साथ साथ प्राचीन आर्य गौरव और अनेक वीरों तथा वीर कृत्यों के उदाहरणों से उनकी राष्ट्रीयता ध्वनित हो उठती है। उन्होंने भारत के प्राचीन गौरव और वीर कृत्यों के संबंध में लिखा है, सबके पहले जही ईश्वर धन बल दीनो, सबके पहले जही सभ्य विधाता कीनो। अर्थात या फिर भारत के भुजबल जग रक्षित भारत विद्या लहि जग शिक्षित, भारत देश भारत तेज जगत विस्तारा, भारत भय कपट ससारा संसारा आदि उसी सभ्यता और संस्कृति के सर्वोच्च शिखर पर आसीन ज्ञान गरिमा से मंडित और वीर कृत्यों के कारण सर्वपूज्य और जगत जगत्वद्य भारतवर्ष की कैसी क्षोभपूर्ण अवस्था हो गई थी, उसकी कितनी दुर्दशा हो गई थी, यह भारतेंदु के निम्नलिखित पंक्तियों से प्रकट होता है। रोवु सब मिली के आवहु भारत माई, हा हा भारत दुर्दशा न देखी जाई आदि। कहीं करी तकसीर तिहारी रे विधि रुष्ट याही की बारी, सबै सुखी जग के नर नारी, हे विधना भारत ही दुखारी आदि आदि। उन्होंने रोग, महर्ष कर मध्य आलस्य, धनहीनता, बलहीनता, अविद्या, पारस्परिक फूट, कलह, यवनों मुसलमानों के कारण दुख, पाश्चात्य सभ्यता का अंधानुकरण, धार्मिक अंधविश्वास, छुआछूत, भूत प्रेत, अनेक देवी देवताओं की पूजा, दुर्भिक्ष, निज भाषा के प्रति उदासीनता और फलता, अधःपतन, नाना प्रकार के मतों का बाहुल्य, अनेक संगठन आदि का उल्लेख कर भारत में चारों ओर छाए हुए अंधियारे का अत्यंत क्षोभपूर्ण शब्दों में वर्णन किया है। अंग्रेजी राज्य में दिन रात की कलह और अशांति से छुटकारा, विविध वैज्ञानिकों साधनों का सुखो सुप सुखोपभोग, वैध शासन, सुंदर न्याय पद्धति, नव्य शिक्षा आदि के कारण उन्होंने अंग्रेजी राज्य का गुणगान किया। प्रकृति की इच्छा से उन्होंने अंग्रेजों द्वारा प्रचालित सुधारों की सराहना की, उन्हें ग्रहण किया। अंग्रेजी राज्य की नियमत नियामतों के साथ साथ नराणा च नराधिप वाली भावना भी उस समय काम कर रही थी। इसलिए भारतेंदु ने ब्रिटिश सिंहासन के प्रति भक्ति भी प्रकट की और विक्टोरिया को आर्येश्वरी, अब देवी आदि नामों से संबोधित किया। यही उनकी राजभक्ति की नींव है। इसी संबंध द्वारा वे भारत के ग्रेट ब्रिटेन के समस्त हित साधनों में सामंजस्य उपस्थित करने लगते हैं। किंतु नवीन शिक्षा प्राप्त कर मध्यम वर्ग ने देश को उन्नति के मार्ग पर अग्रसर करने की चेष्टा भी की और देश के शासन में भाग लेने की आकांक्षा भी प्रकट की। जब किस कभी अवसर मिलता था तो वे राजनीतिक दृष्टि से जनहित की मांगे सरकार के सामने पेश करते थे और राजनीतिक तथा शासन संबंधी अनीतियों को दूर करने के लिए अपील करते थे। राजभक्ति प्रकट करते हुए भी भारतेंदु गवर्नमेंट के आदमी नहीं थे। उनके विचार स्वतंत्र थे। भारत की नवोत्थित राष्ट्रीयता से वे ओतप्रोत थे। राष्ट्रीय हित का ध्यान रखते हुए उन्होंने सदैव सरकारी अनीतियों का विरोध किया और इसलिए उन्हें सरकार का कोप भाजन मानना बनना पड़ा। उन्होंने सरकार की आर्थिक नीति का घोर विरोध किया। अंग्रेज राज सुख साज सजे सब पहाड़ी, पैधन विदेश चली जाए यह अति खबारी आदि। वे चाहते थे कि भारत में स्वदेशी प्रचार और औद्योगिक उन्नति हो। सात सभ्यों की कमेटी वाले वंश में अंश में उन्होंने सरकारी निरंकुशता का अध्ययन अत्यंत प्रभाव उत्पादक ढंग से दिग्दर्शन कराया। जिस समय ये पंक्तियाँ लिखी गई भी थी उस समय लॉर्ड लिटन के अनु अनुदार शासन से प्रजा असंतुष्ट थी। अंग्रेज सरकार के सामने अपनी मांगें पेश करने के साथ साथ भारतेंदु सामाजिक और धार्मिक क्षेत्रों में जनता को सुधारने, उसे उन्नति के मार्ग की ओर अग्रसर करने के लिए सदा प्रयत्न करते रहते थे। नवीन शिक्षा के फलस्वरूप नवीन और उन्नत विचारों का जन्म हुआ। इनके प्रकाश में भारतीय जीवन का फिर से संस्कार करने की बात सोचना स्वाभाविक ही था। अंग्रेजी राज्य में देशवासियों की निरुद्यमता, उनका आलस्य, पतनों पतन उन्मुख संतोष आदि की ओर लक्ष्य करते हुए भारतेंदु भारत के मुख से कहलाते हैं। हाँ, यह वही भूमि है जहाँ साक्षात भगवान श्री कृष्ण चंद्र के दूता दूतत्व करने पर भी आदि आदि। अंग्रेजों के पास विद्या का प्रकाश था, अंधकार वहाँ फटक भी नहीं सकता था। इन्हीं अंग्रेजों के संपर्क में आने पर भारतेंदु अपने देशवासियों को उन्नति पथगामी देखना चाहते थे, किंतु अंग्रेजों को राज पाई के रहे कूड़ के कूड़, स्वास्थ्य पर विभिन्न मति भूले हिंदू सब हैं मूढ़, जग के देश बढ़त बदी बदी के सब बाजी जेहि काल, ताहू समय रात इनको है ऐसे हैं ये बेहाल। इस संबंध में उन्होंने भारत दुर्दैव की फौज के रूप में पतन के अनेक कारणों का उल्लेख किया। अंग्रेजी शिक्षितों का अंधानुकरण भी उन्हें अच्छा न लगता है। अंग्रेजी शिक्षा का लिया भी तो अंग्रेजी से अवगुण। अतएव भारतेंदु को भारत का सर्वनाश निश्चय ही दिखाई पड़ता था। निश्चय भारत को अवनाश आदि। यद्यपि अंग्रेज अफसरों को निरंकुशता उनके मार्ग में बाधक थी, तब भी वे सुधार आंदोलन की अत्यंत आवश्यकता समझते थे। किंतु भारत भाग्य के शब्दों में निराशा प्रकट करते हुए भी उन्होंने कहा उन्होंने कहा है, जागो जागो रे भाई, सोवत निसी बैस गवाई जागो आदि। वास्तव में भारतेंदु भारतीय नवोत्थान के साकार प्रतीक थे। एक ओर यदि उनकी दृष्टि भूतकाल के गौरव की ओर थी, तो दूसरी ओर प्राचीन और नवीन सुंदर समन्वय द्वारा भविष्य की ओर आशा लगाए हुए थे। वे देश के पतन के गर्त से निकालकर उन्नति की ओर ले जाना चाहते थे, किंतु देशवासियों की निरुद्यमता देख उन्हें अत्यंत मानसिक क्लेश होता था। भारत दुर्दशा इसका एक प्रत्यक्ष भारत दुर्दशा इसका एक प्रत्यक्ष उदाहरण है। यह रहा भारत दुर्दशा का भूमिका। अगले अंक में देखेंगे भारत दूर दुर्दशा का वाचन करेंगे इस नाटक का। चलिए चलते हैं।